Aditya l1 की बात जिसने आज इतिहास रच दिया है। इसरो का पहला सूर्य मिशन aditya l1 अपनी मंजिल यानी लैग्रेंज पॉइंट में स्थापित हो गया है। पृथ्वी से 15 लाख किलोमीटर दूर L1 point के पास की कक्षा में इसे स्थापित किया गया है। तो आदित्य l1 जिसने आज इतिहास रचा है, इसरो का पहला सूर्य मिशन aditya l1 है और अपनी मंजिल लैग्रेंज पॉइंट में ये स्थापित हो गया है। पृथ्वी से करीब 15 लाख किलोमीटर दूर L1 point के पास की कक्षा में इसे स्थापित किया गया है। क्यों अहम है aditya l1 mission? आपको बता दें कि L1 के पास की कक्षा से सूर्य का अध्ययन करने में इसे मदद मिलेगी। सूर्य के कोरोना का निरीक्षण करना इसरो के मिशन का मकसद है और सूर्य की सबसे बाहरी परत है कोरोना। सोलर वेव के अध्ययन के लिए आदित्य की स्पेशल डिजाइनिंग भी की गई है। सौर वातावरण में गतिशीलता, सूर्य के परिमंडल की गर्मी का भी स्टडी इसके माध्यम से किया जाएगा। अलग-अलग वेव बैंड में जो सनलाइट है उसकी गतिविधियों पर भी नजर रखेगा। फोटोस्फीयर, क्रोमोस्फीयर और कोरोना पर भी रिसर्च करने में इससे, इसके जरिए मदद मिलने वाली है। साथ ही सूर्य की सतह पर सौर भूकंप या कोरोनल मास इजेक्शन पर भी रिसर्च करने में इससे काफ़ी मदद मिलेगी। सूर्य के साथ ही जो उसकी गतिशीलता होती है, धधकने संबंधी जो गतिविधियां होती है, ये तमाम ऐसी चीज़ें हैं जिससे आदित्य l1 के जरिए इसके स्टडी करने में मदद मिलेगी। साथ ही अंतरिक्ष में मौसम संबंधी जितनी भी समस्याएं होती है उसको भी समझने में इससे मदद मिलने वाली है। मंजिल पर पहुंचकर ये पाँच साल तक आंकड़े जुटाता रहेगा और ये एक बड़ी सफलता इसरो के लिए है जिसका पूरे देश को काफ़ी समय से इंतजार था। सितंबर में इसकी शुरुआत हुई थी और आज ये वहाँ पर वापस से कक्षा में स्थापित हो गया है। रिसर्च के लिए इसरो ने आदित्य l1 के साथ सात पेलोड भी भेजा है।